हाई फ्रेंट आज सीडियों बात करने वालें ECS इस्पेंट T10 लीग का आज का जो फस्ट मेच और मेच नंबर 51 होगा वो के ले जाने वाला है BAD वर्सिस BI की बीच में सुरूगा मेच का टायम है रहने वाला है आज दो फिर एक बच के पंदरा मिनट में सुरूगा वीधर की बात करें तो मोसम बिल्कुल साप रहेगा सेम ग्राउंड पर मेच होगा पिछली पोर्ट की बात करें तो आर्ट एपिक सिलिफिकेट हैं एवरेज इसकोर 120 से 150 की बीच में देने वाला है बात करें तो टीम की बात करने से पहले आप से चोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मारे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को लाइक हो चैनल को जरू से जाके सिस्क्राइब करें ना है और टेलग्राम चैनल को जरू से जाके जोइन करें ना है कि वहाँ पर लाश्ट च्छ मेच के लेटीम, दो मेच हारी हैं, बाखी चार मेच विन करके आरी हैं, लाश्ट मेच विन की थी नरेस कुमार ने और सूरिया बालो ने, नरेस कुमार की बात करें तो 1613, नो टॉट, पचेतर एक विकेट, बारा रन, 34, जीरो विकेट और 15 रन, यहां पर दे कलत हैं, 7-2 विकेट, 1 विकेट, 9-3 विकेट, 24-1 विकेट, 7-0 विकेट, 14-1 विकेट हैं, हर मेच में आपको दो-दो डालता दिकाए देगा, बैटिंग ब्लस बोलिंग, दोनों इनकी भी कापी अच्छी हैं, तो टीम में जरूर रखना है, उमराली की तरह पाजाता है, 24- 0-0, 14-0, 24-0, 49-0, 1 विकेट हैं, यहां पर 3 मेच में नोने बोलिंग की थी, 2 मेच में विकेट नहीं नहीं निकाल पाए, बट लाश्ट के मेच में एक विकेट निकालता था, बट इनकी बैटिंग कापी अच्छी हैं, और बोलिंग करते हैं, तो आप ले प्लस पॉंट य यह बन जाता है, साइल मसंद की बात कर लेता है, 0-0, 24-0, 1 विकेट, 1 विकेट, और 23-9 विकेट हैं, यह भी आपके लिए अच्छा उप्सन है, पेले 3 मेच में बिलकुल विकेट नहीं निकाल पाया, बट लाश्ट के 3 मेच में विकेट निकाले हैं, हर मेच में आपको 2-2 डालता दिकाय देगा, बेटिंग अच्छी कर लेता है, तो इंपोडेंट प्लेयर है, आधनान अलसद की बात करें, 9 विकेट, 9 विकेट, 6, 17, 2, और 9 विकेट हैं, 3 मेच में बेटिंग हैं, 3 मेच में बेटिंग मिली थी, टीटोंटी के 4 मेच में से ताले सरन हैं, 1 निकाले हैं, तो अच्छा उप्सन है, क्योंकि आपको विकेट से अच्छे पूर्ण दे देगा, दीख विजय की बात करें, लाश्ट 5 मेच खेले हैं, यहाँ पर ये ना, 3 मेच में विकेट लेसरा हैं, बट 2 मेच में में बेटिंग निकाले हैं, अप्सन अच्छा है, अर यहाँ पर ना, यह सेकंड और थर्ड मेच में ही, कनपमिनों 3 मेच निकाले हैं, बाके लाश्ट 3 मेच में पुलोब रहा हैं, फश्ट मेच में बिलकूल पुलोब रहा हैं, टीटेन के काउन मेच में सत्ताई सरा नहें, 67 मेच विकेट हैं, 101 कोवर डाल के आने, बेटिंग पुलोब है, बोलिंग पर आप इस वास कर सकते हो, असन विन हकिम की बात करें, खास इंपुलोब नहीं है, क्योंकि एक ही मेच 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 विकेट निकाल पाया है, लेवे से ब्रेम फिल्ड की बात करें, पांच नोटा और नोवेटिंग, नोवेटिंग, टीटेन के एक बात करें, नोवेटिंग, एक विकेट, जीरोगेट, नोवेटिंग और जीरोगेट है, सिर्फ एस सेकंड मेच में एक ओवडाल के एक विकेट निकाल पाया था, बाकी पूरी पांचों में चोंप लोब रहा है, बाकी बेंच में से जो भी कोई प्लेयर के लेगा, उनकी ज आपके लिए उनकी जीरोगेट देने वाला है, क्योंकि विकेट के पूरी पूर्ट हो छे, देखे जाएगा, तो यहाँ पर हम दूसरी टीम बी आई की बात कर लेदे हैं, लास्ट छा मेच के लिए टीम, छो मेच हार के आ रहे हैं, बिल्कुल कम जो टीम है ये, लास्ट मे पूर्ट की बात करें, तीन रन, नो रन, दो मेच में मोगा मिला था, बिल्कुल कम पार के ला था, डॉमेच्टी टीम के एक मेच में तीन रन है, ओडीडी के साथ मेच में 43 रन है, चेक एवरेज एक विकेट है, यहाँ साय उमेर राजी की बात कर लाता है, तेवीस एक वि में बिल्कुल डाउन रहा है टॉम कोर्ड हार्ट की बात कर लाता है जीरो किट सताइस बत्रिस नोट आउट बियालिस नोट आउट छे और साथ रहा है यहां पर तीन मेंच में काप अच्छी पारी यह खिला था बाकि फश्ट और लास्ट के दो मेंच हो इतना बिल्कुल ब् कालवा एक मेंच में 29 रन के अच्छी पारी पनinator के लिए 10 नोट अच्छा और प्लोप हो पर जाता तो चश्डयें किस मेंच में अच्छा करके जाएगा सिर राम वोसले की बात कर लेता है एक नोट आउट बारा जीरो विकेट जीरो दो नोट आउट एक विकेट ग्यारा एक विकेट उत्तीरा रहा है यहाँ पर यह भी आपके लिए बेस्ट फिक होने वाला है क्योंकि लास्ट मैच में ने बोलिंग मिलीने अगर बोलिंग मिलती तो कंफरम विकेट निकाल के जाता बट इस मेच में मुखा मिलेगा ना बोलिंग का तो कंफरम विकेट निकालेगा वेसेस गज़र नोट वेटिंग जीरो विकेट एक विकेट तीन विकेट तीन विकेट और एक विकेट है पीले दो मेचों में ये बिल्कुल प्लोग दा था पर लास्ट के चारो मेच वे थे थे ना चारो मेचों कनभम दो-दो डाल के हर मेच में इनोंने विकट निकाले थे आनि बोलिंग सेक्षन से आपको जरूरी नहीं मौका देना है क्योंकि आपको बोलिंग से 100% या अच्छे पॉंट देने वाला है मैं ख्वैक की बात कालत है जीरो केट, एक विकट, जीरो केट, एक विकट, जीरो केट और दो रने याँब दो ही मेच में ये विकट निकाल पाए है बाकि चार मेच में बिल्कुल फ्लोब है टीटेन के पांच मेच में जीरो केट है सेंप लिप्स की बात करें, एक विकट, जीरो केट है डॉमेश्टी टीटेन के दो मेच में जीरो केट है आली वो समा की बात करें, लास्ट मेच में नौ बेटिंग है बाकी बेंच में से जैसे या से न इमरान फरीद दादा आ जाता है ने खिलने तो इसे मैं टीमें जरूर मुका दूँगा क्योंकि काप्या चौप सन है तरिपण एक बिकिट सब्ताइस जीरो गिट दो एक बिकिट देविस जीरो गिट यानि इनकी बेटिंग ब्लस बॉलिंग दोनों गाभी अच्छी है तो आपको कहीं से भी यह पूंट दे देगा तो बाकी बेंच में जो भी कोई प्लेट के लेगा ना उनकी जानकर आपको टिल्ग्राम चेनल पर ही देखने को मिज जाएगी तो यहां पर स्टार्टिंग को जाएंगे वी गचल यहां से भी एजाच डेथ को बड़ना जाएंगे वी गचल एस प्लिप्स और यहां से बेंटले जो डेथम बॉलिंग करेगा ना वह हमें साब के लिए मुटन देने वाला है क्योंकि वेकट के पूंट अच्छे देखे जाएगा तिहां पर वीडियो क चैनल का लिंग एक तो आपके से वीडियो के डिसकोशन में दूसरा जाओ रहाँ कमेंट करते हैं वहां पर उपर उपर आपको पिन के उपर मिल जाएगा तो जैसे हमारे काउंट पेक लोग रहेगा आप टिलग्राम को जोईन का लेना है तो यहां पर हम जादा टाइम नह एस महसंद को बोलिंग सेसें से ए वोकारी को भी एजाज को केप्टन करने हो ला एस बालो को वाइस केप्टन करने हो ओ अली को बट यह मेरी पाइनल टेम बिल्कूल नहीं है यह सुर्छ मेरी डेमोटी में पाइनल टेम में बेटों को डलाने के बाद में ही दिपाऊंगा अगर आपको अच्छी बीनिंग करने है तो आपको जरू से जाके मारे टेलग्राम को जवन काया लेना है क्योंकि ना पिछले में आपको अच्छी बीनिंग करने है तो आपको जरू से जाके मारे टेलग्राम को जवन काया लेना है अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी ल